कि अब हम लाम देख लेते हैं पहले तो आप लेने हैं वर्टिकली वन टू टैन और होरिजॉंटली आप ले लेंगे वन टू थ्री फूल ठीक है अचा यह वाली लाइन आपने लगानी है वन से लेकर लाइन के हाफ तक करने ठीक है यहां पे अगेन वही आप वैसी बना लें वर्टिकली डाइगनल शेप इसको भी आप लेंगे यहीं इनेवन के हाफ और सॉरी नाइन पॉइंट फाइफ तक नाइन के हाफ तक टीक है अब आपने करना क्या है कि आपने जो फूर्थ कॉलम है ना और तेंथ रो नहीं नाइन इसके यहां पे एक निशान लगा लें क्योंकि अब यह जो गुलाई है ना इसको बाब ने गुमा कर यहां तक लेकर देना है ठीक है कोपी बेशिक गुमा लें ताकि आपके आपके शेप ठीक होजे इसमें सकते तो वह जरा यह दिखें सही इसी तरह इसको भी ले जाएं यह ने दी यह आपके एक नाम बन गया ठीक है सही अब हमें कोड़ नाम देख लेते हैं उसमें यहां पर डिजाइनिंग होजेगी पर मैं वर्टिकल लगा रहीं नंबर वैसे वही वान टू टैन है वो भी 1 2 3 4 और 1 2 3 4 5 6 7 8 9 और यह टन टीक है एक तक लिए जादे डार्क मत करें पहले अभी हम इसकी शेप बना लेते हैं उसके बाद हम वो करेंगे उसको नीट करेंगे ठीक है अच्छा ये फूर्थ कॉलम का दियान रखें मेरा फूर्थ कॉलम यहां तक है ठीक है इसको भी यहीं पिला के अप छोड़ दें ठीक है अगर आपको शेप सही करने के लिए यहां से तोड़ा सा उपर भी मूव करना हो तो उपर कर लिया करें इसकी कोई बात नहीं है ठीक है अच्छा यह यह आजेगा यह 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 इस तरह शेप बनेंगे में यह ठीक है बनें बनें इसके मैं ठीक करूँ इसे अच्छा आपकर देखे इसे ठीक है और यह घूल सा ऐसे तोड़ी सी इसकी मैयरमेंट खर रहे उपर नीचे वो भी जाए तो विसली वह आपके हाथ पर डिपेंड करता है तो इसमें इतने परिशान होने में बात नहीं है बस कोशिश करें कि यह फॉर्थ कॉलम तक रहे ठीक है यह नहीं है प्रक्टिस से ही आती है एकी हलए तो नैंकि नहीं है बbir बार बार रेज इसकंड़ना पड़ता है क्योंक्छीस से ही आपका आपके हाथ पर चुटता है यह देखें सही एक लाम है यह अब एक लाम है जिसमें हम वो यू शेप बना देंगे उसके लिए आप लेंगे वन टू थ्री फॉर फ़ाइव सिक्स सेवन एफ नाइन टैन एलेवन तक लेंगे आप ठीक है और होरिजॉंटली वन टू थ्री फॉर फाइव सही अचा भाई आप एक लाइन लगाने वन से एलेवन पॉइंट फाइव तक उपर वही डाइगनल शेप बना लेंगे इसको ले जाएंगे जी आप पन तक ठीक है हाफ के गैप से आपने एक लाइन लगानी है नाइन से टन तक ठीक है और इसके बाद एक गैप से आप लगाएंगे टन से एलेवन पॉइंट फाइव तक इसी हम राउंड कर लेंगे इसे हम राउंड करेंगे तो एलेवन पूरा जाएगा हमारा अब आप देंगे यहां से फिफ्ट कॉलम तक वही अपनी हम शेप बना इनली जी एक नाम आपका यह हो गया सही आप आप अपको इसकी समझाए होगी आप इसाम लीकूँ आप अपना अम्हना अ अलीफ प्रनाम जो हमरे है अलीफ नाम जो हमने सीखा था वह दीखै़ाएग तिक है रहत तो अब आप लेखने उसके लिए आप लें वान टू टैन वर्टिकली और होरिजॉंटली आप लेंगे वन फॉर ठीक है तो आपको इसको जोडने के लिए अब आपको इसको जोडने के लिए अब आपको उसका डिजाइन दिखा रही होना ठीक है तो बिश्मिल्लावन अब आपको जैसे याद है हमने ला बनाया था लाम अलिफ इसी तरह ये भी थोड़ा सा वैसे ही बनेगा पर आप देखने इसको दुबारा से जान से ठीक को पहले तो एक लाइन अपने लगानी है नाइन और टैन पर अधिक उसके अंदर आप लगाएंगे नाइन पइंट फाइव से लेकर टैन तरह से एक का गैप देके लिए नाइन पइंट पाइव और यहां पर आप लेंगे जैस्ट नाइन क्यों क्योंकि ना यह देखिए वाला जो हिस्सा है यह हमारा वो ज्वाइनिंग बन रही है इसको आप जोड़ लें नीचे से यह ज्वाइनिंग है ठीक है अलिफ लाम मैंने आपको जो सिखाया था ज्वाइनिंग वाला जब आप उपर पड़ते हैं अब आपने यहां से देना है जी गैप और मॉस्ट डेड़ का यहां यहां पर यह निशान लगा है यह आपकी जाए ही जी फोर पॉइंट फाइफ तक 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 एक लाइन लाली मैं नीचे से उपर जारी है और उपर से अपने वन और टू रोपे लाइन इसी तरह ऐसी ही लाइन दूसी साइड पर फर्स रो सेकेंड रो फिर आपकी 4.5 से 7.5 तक एक लाइन अंदर आए तो यह आपका पतार डेड़ो जाएगी वन से लेकर 2.5 तक एक लाइन लाइन और यह वाली लाइन आपकी लगेगी फिफ्ट और शिक्स रोपे यह देखेंगी अब हम नहीं जोइन कर लेना इसको आप बंद कर लेंगे असी देखें यहाँ पर आप चाहें तो डाइगनल शेप भी बना सकते हैं डिजाइन भी बना सकते हैं जो मैंने आप उस दिखाए थे ठीक है वो आपकी कमपोजिशन पर क्योंकि डेकुरेटिव हम देख रहे हैं तो आप कुछ भी कर सकते हैं सही अप इसको ऐसे सीधा लिखना चाहें देखें हर चीज़ आपकी कमपोजिशन पर डिपेंड करेगी कि आपने कैसे करना अब आपको पता है कि अंदर वाली हम जो है वो बाहर जोड़ते हैं इस साइज से ले ले लेए लेए दो जो बुझरेगी तो यह बाहर वाली जुड़ते ही अंदर से यह बाहर से आप जिए और अंदर वाली हम दायगे उसको हम नहीं स existe कर देना है इसको ऑल लैप नहीं тяж đã यह अवर एक और बात यहां से ना थोड़ा थोड़ा गैप देना है कि ये इसके मॉड़ रही है कि पेद्धें आइखोके आपको नजरा एजिए पिदेंगे थीकी थोड़ा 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 सा आपने बिल्कुल टच नहीं करना तो थोड़ा से सकिप스 कर देने, बीच में, यह देखे, यह देखें, यह देखें, यह भी यह एसे, अंदर वाली, बाहर से जुड़ेगी, और आपने इसको बिल्कुल नहीं टच करना मेरी यहां से टच होगी है अच्छे यह देखें दुबारा से हम देख लेते हैं सी थोड़ा थोड़ा आपने हर जगा गैप छोड़ लेने यह आपका है अलिफ लाम जो जो जोइनिंग है जैसे अलहमदुलिल्ला में अलिफ लाम और फिर हाथ है ना यह यह वाला अलिफ लाम है साहिए अच्छा ऐसा ही दूसरा देख लें बाब उसके लिए भी वन टू टैन और फॉर कॉलम यहां से हम ले लेंगे फॉर कॉलम अच्छा भी हम उपर से शुरू कर लेते हैं इसकी हम देख लेते हैं कि वह डाइगनल कैसे बनेगी तो अब हमने बाहर से बनानी है तो जाहरी बात हम यह दो रो छोड़ देंगे यह वाली लाइन आप की जाएगी थ्री से फाइफ पॉइंट फाइफ तक फिर हम गैप देंगे यह देखें आदा यह है शिक्स पूरा स्किप होगा और सेवन के खाफ से आपने एक लाइन खेंच नहीं है टन तक ठीक अंदर वाली लाइन उपर से आएगी वान से लेकर फोर तक और यह वाली लाइन आप की आएगी एट से लेकर टन तक इसके साथ वाली लाइन भी ऐसे होजेगी और इसके बाहर वाली लाइन इसके साथ गी ट्री फोर और पॉइंट फाइफ फॉइंट फाइफ ठीक है यहां से सैवन पॉइंट फाइफ से लेकर यहां तक करेंगे क्यों क्योंकि यह जॉइनिंग अलिफ लाम है तो इसको मैं ऐसे छोड़ दूँगी ओपन इसे यहां देखे हैंब हम डाइगनली शेप बना रहे है एक सिखि यह रसे हैं गी देखिये जो उपर वाले किनारे हो गया рहे है ले जाइब को बहुत सारी बताए हैया उनके सब्सक्राइब कर सकते हैं ठीक है यह देखिये यह बाहर logar इंदृ दुड़ एए अन्दृ बाहर से अब यहasmard देगे ना तो हमें यहां पर गैप देरी ताकि वो हमारा नजर आए और लैप नहीं करना इसको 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 नहीं तोड़ा हो तोड़ा सा लेकिन बार आ लिए देखें यहां पर भी आपको डिजाइनिंग कर सकते हैं यह लंबा ले जा सकते हैं अपनी कम पोजिशन के हिस आप से इसको आप लंबा भी कर सकते हैं इसको भी लंबा कर सकते हैं शही अचा अब आपको मैंने एक हाँ सिखाया था ठीक है उसका थोड़ा सा जरा डिजाइन देख लें उसके लिए मैंने लिए और टल्ब तक और यहां से हम लेंगे अल्मॉस्ट फॉर करने हैं आप वन टू थ्री फॉर यह ज्वाइनिंग में भी लगा सकते हैं आप जो आपने करना आप कर सकते हैं ठीक है यह देखें यह आपने 11 तक एक लाइन खेंची यहां मैं डाइगनल शेप खुदी बना रही हूं डाइगनल बनाने यह कुछ और बनाने वो बनाने जो भी आपको शेप सिकाई हूई है यह वाली मैं लाइन खेंचूंगी 10.5 तक आपको याद होगा जब हम 10 से करते थे तो यह धाई हो जाएगए खुदी, ठीक है? और एक लाईन आप यहाँ पे खेंच लें थ्री तक अच्छाई इह जोइनिंग से है जोइनिंग है तो उप देख लीजेगा जोइनिंग है भी कर सकते हैं जोइनिंग के बगार भी उप कर सकते हैं आपकी मर्जी है ठीक है अब इसकी हमने जो शेप बनाई है हमें पता वो ढ़ाई तक होती है तो यहां से मुड़के है यह देखें यह ठीक है अंदर वादी आपको पता है वो भी वैसे ही हो जाएगी ऐसे बनानी है और से बनानी है तो सीधी बनानी यह नहीं ठीक है इसको ज ठीक है अच्छा उसके लिए आप देखने आप लेने सेवन से लेकर टें तक वर्टिकली होरिजॉंट्टी आप लेने फॉर तक आपको पता है हम जैसे अच्छा एक लाइन आप लगाने हैं यहां से लेकर ओविसली फॉर तक अच्छा आपको याद है हम यहां पे एक दाइरा बनाते हैं वैसे हम दाइरा बनाएंगे यह देखें हैं फर्स्ट और सेकंड कॉलम के दर्मयान में ठीक है अब आपको याद है हम ऐसे करके उसको फिर यहां से जोड़ लेते थे सही है और यहां से हम उपर जाते हैं और यहां पर हम वोई शेप बनाते हैं ऐसे यह और यह फिर इसको अंदर ले जाते हैं यह ठीक है इसको बाहर ले आए और आप यहां पर यह देखें आपका यह एक हमजा भी बन गया इसे यह इसे यह एक आपके हमजा भी बन गया आप आप यह इस एप थोड़ी से बेशिक इसको आप बतला करने हैं अब सही है यह नहीं दिए आपके एक हमजा यह बनिया सही बाहराल यह शेप्स आपको प्रक्टिस सही आएंगी तो इसमें इतना वहने की जुरूत नहीं है यह आपका एक हमजा हो गया यह डेकुरेटिव हमजा हो गया अपने साधा हमजा लिखने है यह डेकुरेटिव हो आपके डिपन करता है